अपने चैनल पर दोस्तों आज हम आपको बताएंगे वार फिल्म का सातवे दिन का बॉक्स आफिस कलेक्शन और साथ ही साथ बताएंगे कि वार फिल्म ने अब तक किये टोटल कितनी कब आई दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि आपको फिल्म और इंटर्टैन्मेंट से जुड़ी सभी जान करें मिलती रहे तो आएए दोस्तों शुरू करते हैं बात करते हैं वार फिल्म के बारे में दोस्तों वार एक एक एक्शन स्रिलर फिल्म में है जिसके डारेक्टर है सिधात आनन्द और प्रोडियूसर है अदित्य चोपडा और ये फिल्म यश्राच फिल्म के बेनर तले बनी है और अगर बात करें इसके इस्तार काश्ट की तो इसमें आपको मुख्य किरदारों में नजर आए है रितिक रोजन, टाइगल श्रॉफ, वानिक कपूर, आशितोश राना जी, अनुप्रिया गुयंका और दिपानेता शर्मा जैसे एक्टर्स और दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म को क्रिटिक्स और दोनों के ही अच्छे रिव्यूज मिले हैं और दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के रिलीज की तो आपको बता दे कि इसे तीन लेंग्वेज में रिलीज किया गया है हिंदी, तमिल और तेल्गू और दोस्तों इसे रिलीज किया गया है इंडिया में बहुती शानदर कमाई कर रही है और अगर बात करें इसके box office collections की तो आपको बतादे कि इसने अपने पहले दिन शानदर उपनिंग लेते वे कमा थे लगभग 53 करोड 35 लाख रुपए, दूसरे दिन 24 करोड 35 लाख रुपए, तीसरे दिन 22 करोड 45 लाख रुपए, चोथे दिन 28 करोड 70 लाख रुपए, पाच्वे दिन 37 करोड 40 लाख रुपए, छटे दिन 20 करोड रुपए, और सात्वे दिन यानि कि आज कमा सकती है लगभग 20 करोड रुपए इसका अब तक का इंडिया नेट कलेक्शन है लगभग 206 करोड पच्चिस लाग रुपए इंडिया ग्रॉस कलेक्शन है लगभग 240 करोड रुपए इसने और से इसमें अच्छी कमाई की है और कमाई है लगभग 56 करोड रुपए और अगर बात करें इसके व और फिल्म टोटल कितनी कमाई कर पाएगी क्या यह 2019 की सबसे बड़ी फिल्म बन पाएगी और अगर आपने फिल्म देखी है तो आपको यह फिल्म कैसी लगी है आपको इस फिल्म में किस एक्टर का काम सबसे ज्यादा अच्छा लगा कौन पढ़ा किस पर भारी रितिक या त जरू बता है सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद